गुर्देव भगवान पाउन पवित्र बागेश्वर्धाम में पाउन चुके हैं गुरु माताजी गुर्देव भगवान की माताजी हम सबी की आदरनी गुर्देव भगवान की गुरु माताजी अपने पुत्र के आने पर इतनी खुशी हैं कि घर से गर्मा गर्म भोजन बना के गुरुदेव भगवान को खिलाने के लिए आस्रम में जा रही हैं देखिए मा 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 होती है सने होता है प्यार होती है मा की तुलना हम किसी भी चीज से नहीं कर सकते हैं गुरुदेव भगवान के लिए इतने हाजारों सिस्षे हैं लेकिन फिर भी गुरुदेव भगवान अपने मा को इतना सर्वप्री मानते हैं इतनी इज़्जत करते हैं अक वहाँ पे जिकर आया कथा के दोरान तो भावी भोरो गए सब को, सब के मन में एक ऐसा हो जाता है गुरुदेव भगवान जब भाव में डूब जाते हैं तो सभी रोने लग जाते हैं तो मा के समाद के उपर हमेशा से ही गुरुदेव भगवान क्योंकि मा से बहुत लगाव है गुरुदेव भगवान का इसलिए गुरु माताजी है, हमारी माताजी गुरुदेव भगवान के लिए भोजन गर्मा गर्म अपने हाथों से बना कर ले की आई है जब भी गुरुदेव किशी कारिकरम के लिए पूरुना हाउती करके भाव से ये धर्ती की बाते हैं धर्ती दरातल से जूड़ी हुई बाते हैं क्योंकि हम ऐसी भागदोड जिंदगी के अंदर गुजर चुके हैं उस जिंदगी के अंदर हम अपने जो हमारी रियल लाइफ है जो हमारे रियल संसकार है जो हमारी आत्मा की जो आवाज है उस उने खो दिया है लेकिन अब भी गुरुदेव भगवान जैसे परिवार हैं जो हमें शिक्षा दे रहे हैं उनसे हमें शिक्षा ग्रहन करने चाहिए होटलों में खाना खाते हो पता नि कहां कहां जाके आप टैम गुजारते हो लेकिन एक यह परतिमा देखिए एक यह माताजी देखिए एक इनके संसकार देखिए रसोई है आसरम के अंदर पाउन पवित्र बागे श्वर्द हम के अंदर रसोई बनती है लेकिन एक भाव होता है अपने पुत्र के परती अपनी मागा समरपन होता है पुत्र भी यह वेट करता है मतलब कि सारी ठकान सरीर के अंदर जितनी होई होती है वो मा के चरणों में जब एक बार सर रख लेता है पुत्र तो सारी की सारी ठकान दूर हो जाती है ऐसा मा समझ सकती है क्योंकि मा जानती है मेरा पुत्र दिन रात क्या क्या काम करता है सुबै से लेके शाम से लेके सुबै तक ना सोने का ना खाने का ना पीने का ना उठने का ना बैठने का चोबिस घंटे एक मसीन की तरह कारिये करते हैं सरीर की कपैस्टी होती है लेकिन ये तो स्वेम बालाजी महराज सन्यासी बाबा का आशिरवाद है वरना हर इंसान ऐसा नहीं कर सकता दस मिन्ट तक हम पांच मिन्ट की वीडियो बनाते हैं बोलते बोलते ठक जाते हैं कि क्या सब्दावली परस्तूत करें कटिंग करनी पड़ती है सब्द हमारे खतम हो जाते हैं लेकिन एक हमारे गुरुदेव भगवान देखिए निरंतर निरंतर इतनी अनरजी अब पर्तेक्स को परमान की जरूर्द नहीं इस्वर का हायारे श्वयम हमें तो गुरुदेव भगवान में ही इस्वर दिख रहा है ये देखी माता जी आई हैं दिव्य माता के दर्शन ऐसी जननी ऐसी हमारी माता जिनों ने ऐसे हमें गुरु दिये इनके चरण अगर एक बार हमें हमारे मत्थे पे लगाने को पीजाएं तो मेरे आदरनी भगत जनों आप उन चरणों को अपने मत्थे पे लगा लेना क्योंकि ऐसी जननी जने तो भगत जन या दाता या सूर नहीं तो जननी बांज रहे काहें कावाईन तो हे मेरी माता आपने तो ऐसे पुत्र को जनन दिया है ऐसे लाल को जनन दिया है जिनकी वाई वाई और जिनका बखान करने में हमारी वाणी बहुत छोटी है हम उसके बारे में कुछ बोल नहीं सकते ऐसे पुत्र को आपने पैदा किया है करोड़ों लोगों के हर रोज दुख दूर होते है करोड़ों लोगों की संकट ऐसा विनास का दोर चल रहा है उस विनास के दोर में ऐसे संत को आप माता आपने पैदा किया हम धन्य है, हमारी धन्य है भारत भूमी और धन्य है हमारी भारत भूमी के संद, मा के श्री चरणों में और मा की कोद में जब गुर्देव भगवान बैठ के खाना खाते हैं, तो वो आनंद, वो पल हम मैसुस कर सकते हैं, उस पल को वानी से नहीं बोला जाता, क्योंकि वानी की वो बात ही नहीं है वानी से आप उस चीज़ का अनुमान नहीं लगा सकते वक्तव्य जो होता है भाव का वो वानी से नहीं बोल सकते तो ऐसे गुरुओं को और ऐसी मिरी माता के शिरी चरणों में बार बार दंडवत प्रणाम जै सन्यासी बावा की यह जिवन और यह जिवन की एक पद्ती हम गुरुदे भगवान के जितने शिश्य हैं हमें भी हमारे जिंदगी में उतारने चाहिए गुरुदे भगवान कहते हैं दिन रात हम आप सभी लोगों को हमको जगाने में लगे हुए हैं लेकिन अगर उन अनमोल, मोती, हीरे से भी कीमती, बेस कीमती बातों को अगर हमने हमारी जिन्दगी में नहीं उतारा हमारे हमारे जीवन में नहीं उतारा तो क्या फाइदा हजारों किलो मिटर यात्रा करके पावंध हम में जाने का और जगे जगे सत्संग सुनने का ये जिन्दगी की लाइन है छोटी छोटी गुरुदेव भगवान की ऐसी इन सुत्रों का अगर हमने 10% भी हमारी जिन्दगी में उतार लिया तो हमारा जिन्दगी का जो आना है प्रभुगिता परमेश्वर ने जो हमें जिसकारी के लिए भेजा है गुरुदेव भगवान की 10% बातों को भी हमने मान लिया तो हमारा आना सफल हो जाएगा तो ये गुरुदेव भगवान की जिन्दगी जिन्दगी से जुड़ी हुई जो बाते हैं हम लोग संतों का अनुस्वरन करवाते हैं आप सभी लोगों को धरंप्रेमी सजनों का, गुरूओं का, महापुर्षों का दर्सन करवाते हैं तो हमारा दर्सन कराने का कार ये तभी सफल होगा कि इन बातों से, इन गुरूओं की परंपरा से, इन गुरूओं की दर्सन से, इन की कथा सुनने से हमारी जिन्दगी में बदलावाए लेकिन वही बात है आप लगे रहिए गुरुओं के सरण में लगे रहिए परंपिता परमेश्वर के सरण में लगे रहिए सन्यासी बाबा हनुमान जी महराज के पावन पवित्र धाम से और गुरुदेव भगवान के धाम से हरी नाम के किर्टन के साथ जूड़े रहिए हमारा मंगल ही होगा अमंगल नहीं होगा इसी के साथ सबी धरम प्रेमी सजनों को ओमन मोनारायन जय बागे स्वर्धाम जय सन्यासी बाबा जय हनुमान जी महराज मंगलवार का महा दिव्य दरबार भी लगेगा मंगलवारी का पेसी दरबार भी लगेगा दरबार के अंदर कल मंगलवार है मंगलवार का महा दिव्य दरबार और महा पेसी दरबार दोनों लगेंगे बहुत दूर दूर से ध्रमप्रे में सजन आये हुए हैं बागे स्वर्धा में गुर्दय भगवान भी बहुत ठके हुए हैं आज माता के हाथ का भोजन करके गुर्दय भगवान आराम करेंगे सन्यासी बाबा के शिरी चर्णों में हनुमान जी महराज के शिरी चर्णों में और फिर वही कारवा सुवे से फिर सरू हो जाएगा गुरुदे भगवान का गुरुदे भगवान का स्वास्ते और हम सभी भक्तों का स्वास्ते बढ़िया रहे यही हम कामना करते हैं सन्यासी बाबा से और हनुमान जी महराज से आपकी सस्था के अंदर जितने भी भगत जुड़े हुए हैं जितने भी धरम प्रेमी सजन जुड़े हुए हैं वो गुरुदे भगवान है परमपिता परमेश्वर सन्यासी बाबा हम छल कपट से दूर होकर हमेशा नीश्वार्थ भाव से एक बिलकुल कोमल हर्दे से जिस परकार से मा और बेटे का पाउन पवित्तर सन्य का रिस्ता होता है सन्य के रिस्ते के साथ हम आप सभी भगतों के साथ लगे रहें और आप गुरुदे भगवान हमारे उपर ऐसे ही आसिरवाद बनाए रख यह जो आपने इतनी सुन्दर एक बेल पैदा की है कि बेल बोई है तो इसके फल अनेकों त्यार होगे गुरुदे भगवान बोल रहेते कि एक नहीं धिरेंदर सास्त्री हजारों धिरेंदर सास्त्री पैदा होंगे और हो भी रहे हैं गुरुदे भगवान के चमतकार के सा दिव्वे दिव्वे संद समागम के अंदर ऐसी ऐसी बातें और ऐसे से ज्ञान की जो ये जो तरंगे फूटेंगी इन तरंगों से हजारों दिवेंदर सास्त्री पैदा होंगे सनातन की हजारों स्रंखलाएं पैदा होगी ऐसी ऐसी दिव्य दिव्य हस्तिया निकल के आएंगी जो दबी हुई थी अब वो उजागर होगी और एक ऐसा पाउन पवित्र बागे स्वर्दहम का जो संकलप गुरुदे भगवान ने ले रखा है वो पुरुनता की और जाएगा बोली बागे स्वर्दहम की जै बोली सन्यासी बाबा की जै बोली हर्मान जी महराज की जै करिंदे और ले रखा जाता है करे में आपारो जाएवापन की जै करे भुरुनता है करे अवित्र बागे स्वर्दहम की जै रख्टहा आप्टहर जाता है कर दो कर दो